भाग तीन में दिखाया जाता है। टुंडा उस होलोग्राम को खींचता है जिसे उसने अपने कम्प्यूटर पर देखा और खुद मुख्य भूमी की और यात्रा करता है। जब वह वहां पहुंचता है तो वह एक पुराने दोस्त से मिलता है जिसे वह 30 साल से नहीं देखा ह जो अब पुलिस के लिए काम करता है। जब उसे यह मालूम होता है कि टुंडा सिर्फ इसलिए उसके पास आया है क्योंकि उसकी मदद की जरूरत है तो वह जाँच में शामिल होने से इंकार करता है और दो घंटे बाद चला जाता है। दो घंटे बाद टुंडा पहले ही फिरोती के पैसे प्राप्त कर चुका है और किड्नैपर को कॉल करने का इंतिजार कर रहा है जिसे उसका यह पता नहीं है कि बॉडी ने पुलिस के पास जाने का घ्यान प्राप्त किया है और अब लड़ाई के लिए 250 मिलियन की मांग कर रहा है बेहत बेचैन टुंडा समझात कि उसके पास उस पैसे तक पहुँच नहीं है लेकिन बैडी जानता है कि वह उस कंपनी में हिस्सेदारी रखता है जहां वह काम करता है और कहता है कि उस आदमी के पास सिर्फ एक घंटा है उसे उसे दे देने के लिए वरना टुए उसी समय हत्या कर दी जाएगी उसी समय तुन्डा को OEM से सिगनल मिलता है और वह पीछा करता है उसी बीच कोल कचरे में है जहां वह शनिवार से छुपने की कोशिश कर रहा है लेकिन अंत में तो सांप आता है और शनिवार के खिलाफ युद्ध शुरू करता है जो उसे अपनी चाबुक से हटाने की कोशिश करता ह उसके प्रतिद्वंधवी को दूर फेकने की क्षमता वाले उर्जा के धमा के प्रस्तुत करने के बाद OEM कोल के पास आता है और पूछता है तुआ का सत्य है कि सर्प एक रोबोट है जिसमें कृत्रिम बुध्धिमत्ता है जो टुंडा द्वारा बनाया गया है OEM ने मानव दुनिया कैसे काम करती है और TUA की संरक्षा के लिए उसे क्या करना चाहिए इसके बारे में थोड़ा जान लिया लेकिन अब जब लड़की को अपहरन किया गया है तो सर्प हरा भरा है और नहीं जानता कि वह अपनी मिशन कहां से शुरू करे कोल से मिलने के बाद रोबोट जानने का प्रयास करता है कि TUA कहां है लेकिन लड़का दावा करता है कि शनिवार ही इस जानकारी को रखता है ओपम की द्रिश्य के समय वह निराशा में भागता है और कोल को पकड़ने की अपनी मिशन को छोड़ देता है अब उसकी प्राथमिक्ता अपनी जिंदगी बचाना है क्योंकि उसने देख लिया है कि उस जानवर क्या कर सकता है शनिवार को पीछा किया जाता है लेकिन उसका परावर्तनिय वाहन में बैठ जाता है लेकिन OEM अपनी जीब का उपयोग करके वाहन में प्रवेश करता है जल्द ही टुंडा OEM की तलाश में दिखाई देता है और कोल कहता है कि सर्प उन लोगों की पीछा कर चुका है जो टीवे को अपहरित कर लिया है और गिल्टी की अनुभूती के साथ लड़का निर्नय लेता है कि उसने शरीर को उसके दोस्त को पकड़ने में मदद की लेकिन कहता है कि वह टुंडा को उसे खोजने में मदद करेगा जब वह अपने बॉस के एक छुपने के स्थान पर पहुँचता है शनिवार उसे बताता है कि क्या हुआ है और अब तक उसे यह संदेह नहीं है कि OEM उसके पीछे आया है जो अपराधियों की बातचीत को सुन रहा है TUA को पता चलता है कि लड़का जिसे वह अपना सबसे अच्छा दोस्त मानती थी उसने उसे धोखा दिया और उसे देने के लिए जिम्मेदार था जब TUA अपने कमरे में ले जाया जाता है OEM उसके पास चिप कराता है और खुद को परिचाय करने का फैसला करता है ततकाल खुशी जाच करने के लिए क्या हो रहा है और लड़की कहती है कि उसने एक चुहे को गुजरते हुए देखा है जब महिला छोड़ देती है तो OEM फिर से प्रकट होता है उसके पास केवल 4% बैटरी शेश है लेकिन वह अब भी TUA के साथ समवाद कर सकता है जानवर यह खुलासा करता है कि उसे उसको बचाने के लिए A. मोड में प्रवेश करने की आवश्यक्ता है लिकिन यह कार्यात मकता जब तक कि सर्प को रिचार्ज नहीं किया जाता है तब तक सक्रिय नहीं की जा सकती है टुंडा अपनी बेटी को कहां ले जाया गया था उस स्थान को खोजता है समस्या यह है कि वहाँ बहुत से अपराधी हैं और टुंडा जानता है कि वह उन सभी से अकेले में नहीं जीत सकता है इसलिए हर बार जब वह बाडी के पास जाता था लड़का अपना सेल फोन रिकॉर्डर चालू कर देता था और इसके कारण वह उसे दोशी ठहरा सकता था उस रात को कोल अपराधी को फोन करता है और उसको उनके अंतिम बातचीत की रिकॉर्डिंग दिखाता है टुंडा फिर बाडी से अपनी बेटी को लौट आने का आदेश देता है अन्यथा रिकॉर्डिंग्स जारी की जाएंगी और पुलिस को सौप दी जाएंगी घुसे से पराधी फोन को काट देता है और इस स्थिती का जिम्मेदार शनिवार को ठहराता है क्योंकि उसने कोल को पकड़ने में नाकामी हासिल की है लेकिन उसके सुरक्षा कैमरों को चालू करने के बाद और देखकर बॉडी फिर से टुंडा को फोन करता है और उसको वहाँ ध्यान देता है जबकि उसके लोग उसे पकड़ने जाते हैं उसी समय कॉल उसी कमरे में ले जाया जाता है, जहां TUA है। तब जब वह लड़की को देखता है, तो कोल उससे माफी मांगता है, कि वह अपनी मा को बचाने के लिए किया था। कोल बताता है कि उस तरह के गरीब लोगों को रोजाना अपने जीवन के लिए लड़ना पड़ता है जब वही क्षण OEM लड़के के पास आता है और जल्द ही समझता है कि रोबोट की बैटरी लगभग समाप्त हो गई है टुंडा एक कुरसी पर बांधा है और खुशी अपने बॉस को मना रही है कि वह अपनी सीमाओं को पार कर रहा है लेकिन बॉडी के पास उसके लिए अन्ययोजनाएं हैं आदमी ग्रीनवुड टेक के करमचारियों और ग्राहकों की पूरी सूची चाहता है टुंडा कहता है कि यह असंभव है क्योंकि इस जानकारी तक पहुँचने के लिए उसे कमपनी के सुरक्षा प्रणाली में हैक करना होगा इसलिए बॉडी इंजीनियर के घर जाता है और टुंडा को कैदी बनाता है जब उन्हें आक्रमण के बारे में चेतावनी दी जाती है मिस्टर जी और कोल की मा छिप जाती हैं दरवाजे के माध्यम से वे देखते हैं कि कोल और टीवे भी बंधक बनाए गए हैं बच्चे शौचालाई के कमरे में फंसे हुए हैं और कोल उन्हें बाहर निकालने का एक तरीका सोचने की कोशिश करता है लड़का जानता है कि उसे रोबोट को चार्ज करने का एक तरीका ढूंडना होगा ताकि वह ए मोड को सक्रिय कर सके लेकिन इसके लिए उसे कार्याले से चार्जर प्राप्त करना होगा फिर ठीवे रोने लगती है और दर्वाजे की रक्षकों का ध्यान बांध देती है जब लड़की को उसके पिता के पास ले जाया जाता है तब कोल को बाहर जाने का मौका मिलता है इस दोरान उसकी मा और जी गाड़ी में छिपे हैं और पुलिस से संपर्क करने की कोशिश करते हैं लेकिन सभी पुलिस स्टेशन बंध हैं इसलिए वे अकेले ही काम करने का निर्नाय करते हैं जब वह अपने पिता के कार्याले पहुँचती है तो TUA रोना बंध करती है और चार्जर को लेने का अवसर ढूंडने का इंतजार करती है फिर वह कार्याले छोड़ती है बहाने से कि उसे शौचाले जाने की जरूरत है तभी कोल रसोई में छिपा है और उसे शनिवार के आगमन से आश्चर्य होता है हम शकल की द्रिश्य में लड़का उसकी दिशा में फल फेंकता है लेकिन शनिवार हमले को बचा लेता है जब वह टोस्टर से मारा जाने वाला होता है तो TUA अपने फ्लाइंग स्केट बोर्ड पर आ जाती है और अपराधी का ध्यान खींचती है जब शनिवार अपना इलेक्ट्रिक विप उठाता है ताकि उसे हटा दे तो कोल उसके पास थोड़े बर्फ के पत्थर फेंकता है ताकि वह फिसल जाए जब उसे पानी की धारा लगती है तो वह व्यक्ती बिजली से चमक जाता है और बेहोश हो जाता है दुश्मन से चुटकारा पाने के बाद दो दोस्तों ने मिलकर OEM को चार्ज करने का प्रयास किया इस प्रक्रिया के दौरान टोला एक जोडी कम्यूनिकेटर चश में प्राप्त करने निकलता है और मिसेज उसमान से संपर्क स्थापित करता है युवा महिला खुशियों द्वारा घिरी जाती है जो लड़की को पकड़ने की कोशिश करती है हालांकि महिला उसे पकड़ सकने से पहले ही OEM प्रकट होता है और आखिरकार A.A. मोड को सक्रिय करने में सफल होता है युद्ध प्रारंभ होने से पहले महिला एक मेकेनिकल आम को सक्रिय करती है जो उसे युद्ध के दौरान मदद करने के लिए है हालांकि कुछ मिनटों के भीतर ही युद्ध की प्रारंभिक दक्षणा में खुशियों को यह अनुभव होता है कि वह अकेले उसे परास्त नहीं कर पाएगी और उसे बौडी के अन्य हेंचमेन की मदद की मांग करती है जब लोग प्रकट होते हैं तो ओडिम टीओए को छुपाने को कहता है और लड़की ऑफिस में वापस भाग जाती है जहां वह अपने पिता को हमला करते हुए पाती है अपराधी को जेल भेज दिया जाता है तो कोल अपनी मां से मिलता है और टीओए अपने पिता से क्षमा प्रार्थना करती है क्योंकि वह उसकी अनुमती के बिना मुख्य भूमी पर गई थी युवा महिला फिर उस ड्राइवर से माफी मांगने जाती है जिसे वह धोखा देने की कोशिश की थी और मिसेस जी कहती है कि लड़की को माफ किया गया है आखिरकार ठीओए कोल के साथ सुलह करती है और टुंडा कहता है कि वह लड़के के चिकितसा अध्ययन के सपने को पूरा करने में मदद करेगा